इस समय हम Lalit Kala Academy के अंदर हैं और यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर एक बड़ी प्रदर्शनी लगी हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से ढेर सारी पेंटिंग्स यहाँ पर प्रदर्शित हैं, लेकिन इनका मतलब क्या है, मायने क्या है? जब आम आदमी देखता है किसी पेंटिंग को तो फोटो और पेंटिंग में क्या फ़र्क होता है, किस वजह से हमको पेंटिंग पर ज़्यादा पैसा खर्च करना चाहिए, या अगर हम फोटो से कंपेयर करते हैं तो दोनों में फ़र्क क्या है? इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ आर्टिस्ट हैं, आइए उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है Dr Sanjeeda Khanam. और
तो Dr Sanjeeda जी, ये बताइए आपकी पेंटिंग कौन सी है?
मेरी पेंटिंग ये है, मैंने इसको एक टेक्सचर बेस में मेरा काम है, क्योंकि जो है हर आर्टिस्ट की अपनी एक पहचान होती है काम करने के तरीके को देख के ये पहचान में आती है कि ये काम किस कलाकार का है। तो मैंने इसमें बनाया है कि एक ह्यूमन फिगर दिया है और एक फीमेल फिगर की हम अपने रिलेशन को खोते जा रहे हैं। मेरे से बेटर जानवर है जो मैंने ऊपर और इधर साइड में कुछ जानवरों के फेस को दिखाया है कि वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि वो बेसिक रूप से वो नेचुरल जी रहे हैं और हम ज़िंदगी की भागदौड़ में खुद को भी एक दूसरे से डिस्टेंस और अपना परिवार और सब कुछ खोते जा रहे हैं टेंशन में।
तो यहाँ पर आप सोचिए, एक सिंपल सी पेंटिंग है लेकिन इसमें बहुत बड़ा मैसेज दिया गया है। और मैसेज किस तरीके का है ये जानकर मुझे खुद हैरानी हुई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग जानवर नज़र आ रहे हैं। ऊपर अगर मैं कहूँ तो भालू नज़र आ रहा है और नीचे आप देख सकते हैं इसको कोई दूसरा जानवर समझ सकते हैं। तो इस तरीके से जानवर हैं, यानी हर एक व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई जानवर छुपा हुआ होता है, ये कह सकते हैं, क्योंकि हम सेल्फ सेंटर्ड होते चले जा रहे हैं, स्वार्थी होते चले जा रहे हैं और अपने स्वार्थ में अंधे होकर हम अपने संबंधों को नहीं समझ पाते हैं। तो संजीदा जी यही कहना चाह रही हैं?
जी जी, मैं मैं यही कहना चाह रही हूँ, मेरा मेन इसके पीछे यही रीज़न है कि हम अपने रिलेशन को खोते जा रहे हैं। जो हमारे अंदर जो एक इमोशनल रिलेशन होना चाहिए अपने भाई बहन माँ बाप या पति पत्नी या बच्चे के बीच में, उस इमोशन को हम नहीं समझना, क्योंकि इतनी भाग दौड़ टेंशन और ज़रूरतें इतनी इंसान की बढ़ गई है कि उस बीच में हम अपने आप को ख़त्म कर रहे हैं। तो इसीलिए मैंने एक मैसेज दिया है कि जानवरों के थ्रू कि वो पशु पक्षी जानवर जो हैं बेटर हैं हमसे, बहुत ही बेटर है कि वो अपने नेचुरल लाइफ में है।
संजीदा जी ये बताइए, आपने जब पेंटिंग शुरू की थी तब किस समय आपने शुरू की थी और बाद में कैसे कैसे आपका अट्रैक्शन कैसे हुआ पेंटिंग्स को लेकर?
आ, सर ऐसा है कि मैं तो शुरू में तो जाना चाह रही थी कि पुलिस लाइन में जाना चाह रही थी, फिर एकाएक से मेरे अंदर इतनी चेंजेस आए कि मेरा एकदम से हार्डनेस वाला जो फीलिंग थी, एकाएक जब मैं समाज में निकली, लोगों को देखा और बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखा फीमेल के साथ और गरीबों के साथ, और लोगों को देखते हुए मुझे लगा कि यार लाइफ ये भी है, क्योंकि हम उस स्टैंडर्ड से बाहर नहीं निकल पा रहे थे। पापा मेरे ऑफिसर रैंक के थे, तो जब मुझे थोड़ा सा कॉलेज लाइफ में आने के बाद मुझे लगा कि ये भी ज़िंदगी है, ऐसे लोग भी जीते हैं। तो मेरे अंदर जो फीलिंग आई कि मुझे इनके लिए कुछ करना चाहिए। तो पेंटिंग का तो शौक़ शुरू से था मेरे अंदर, लेकिन मेरा पैशन कुछ और था कि मैं कुछ और बनूँगी। फिर एकाएक से मेरे अंदर जो चेंजिंग आई वो मैं खुद नहीं समझ सकती कि मैं कैसे पेंटिंग की तरफ गई और मेरे इमोशन भी चेंज हो गए। इवन कि जो मेरे अंदर हार्डनेस था, मार पीट ये वो, तो एकाएक से सॉफ्टनेस की किसी को चोट भी लग जाती थी, अगर हम ब्लड भी देख लेते हैं तो मेरे अंदर मुझे बेहोशी टाइप की आने लगती, इतनी ज़्यादा सॉफ्टनेस एक से आ गई।
अच्छा, महिलाओं को लेकर ये कहा जाता है बड़ी संवेदनशील होती हैं और जब क्रूरता पे आती हैं या जब इस तरीके की चीज़ आती है तो अदया आ जाती है, मतलब दया का जस्ट अपोजिट होता है, यानी इस तरीके के पर्सनालिटी में परिवर्तन होते हैं।
तो
लेकिन आप जो कह रहे हैं, कितने साल से आप जो है पेंटिंग्स कर रही हैं और क्या आपकी थीम क्या रहती है?
मेरी थीम रहता है मेन नेचर से लेके ही हम रिलेट करते हैं, क्योंकि और मैं लगभग जो है 20 साल से काम कर रही हूँ पेंटिंग में। और मैं नेचर इसलिए लेती हूँ, नेचर मुझे हमेशा प्रभावित करता है। नेचर से निकले हम लोग भी हैं और नेचर में जो अलग अलग मूवमेंट आते हैं, जो अलग अलग फॉर्म आते हैं, वो एब्स्ट्रैक्ट टाइप के होते हैं। जैसे हमको, जैसे आप कभी क्लाउड को देखिए, उसमें एक फॉर्म दिखेगा आपको, कभी लगेगा बिल्ली है, कुत्ता है, आदमी है, ये वो, या कहीं पैचेस पड़े हुए हैं दीवार पे, तो उसमें एक फॉर्म जो मुझे हमेशा एक एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म दिखा। कोई भी चीज़ मुझे दिखी, जैसे हम लोग लर्निंग पॉइंट में तो सारी काम किए हैं, हम लोग फिगरेटिव काम किए हैं, लेकिन जब मैं अपने काम पे ध्यान देती थी कि मुझे अपनी पेंटिंग को किस तरह से कंपोज करना है, किस तरह से अपने धारणाओं को उतारना है, तो वो एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म ही जाता था। एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म इसलिए जाता था कि मैं मुस्लिम धर्म से भी बिलोंग करती हूँ और हमारे गॉड जो है वो एब्स्ट्रैक्ट में ही बोला जाता है कि हम अल्लाह की तस्वीर नहीं बना सकते हैं। तो हमारी परवरिश ही एक तरह से एब्स्ट्रैक्ट में होती है। तो जब हम उस मुकाम पे पहुँचे तो मुझे लगा कि मुझे हर तरफ एब्स्ट्रैक्ट ही फीलिंग क्यों जा रही है, तो मैंने अपनी पेंटिंग में वो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों को डालना शुरू किया और फिर मैं उसी पे लेके काम करना शुरू की।
अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है आज, उस पर क्या जो है देश भर की या दुनिया भर की महिलाओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
कि मैं यही देना चाहूँगी संदेश उनको कि देखिए अपने बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम होते हैं कि जिसको लेके महिलाएँ बहुत सी अच्छे अच्छे टैलेंट छुप जाते हैं घरों के अंदर। नहीं, आप अपने टैलेंट को निकालने का दूसरा तरीका ही कि कोई भी तरीका हो, आप उसको अपनाइए और अच्छे ढंग से बाहर निकालिए और अपनी एक पहचान बनाइए। क्योंकि आज की जो देश की महिलाएं हैं हमारी, तो वो पूरी तरह से देखिए देश स्वतंत्र हो चुका, हम बंधे हुए नहीं हैं, तो हमारी फीलिंग क्यों बंधी हुई है? हम अपने घर परिवार सबको देखकर काम कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि पुरुष समाज हमको दबाता है, ये देखिए धारणाएँ थी, ये गलत है कि पुरुष हमको दबाता है, नहीं, एक महिला ही महिला की शोषण करती है, ये सबसे बड़ी बात है।
क्योंकि मैं फेमिनिस्ट रह चुकी हूँ और मैंने फीमेल के ऊपर ही मेरी पीएचडी भी रही है। तो मुझे जहाँ तक मैंने पूरा रीड किया, मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी, मुझे एक महिला ही महिला के पीछे का शोषण लगा कि तो आप ना किसी को दबाइए और ना खुद दबिए। अगर आपको लगता है कि आपको अपनी ज़िंदगी जीने का तरीका मतलब कि नहीं मिला उस समय में किसी वजह से, तो आप अपने आने वाले समय में अपने बच्चों को या बहू के रूप में, चाहे बेटी के रूप में, उनको वो छूट दीजिए कि वो अपनी बातों को या अपनी फीलिंग को रख सके। हाँ, मतलब जायज़ छूट होना चाहिए, नाजायज़ तो देखिए सबको पता है एक उम्र के बाद कि क्या गलत है क्या सही है, लेकिन हमको अपनी फीलिंग को चाहे पेंटिंग के ज़रिए, कोई भी कला हर इंसान के अंदर होती है, किसी भी तरह से आप अपने आप को निकालिए। ये नहीं कि हम अ, कलाकार हों तभी निकालें, नहीं, हम अपने बच्चों को कुछ ऐसा, भाई हम ज़रूरी नहीं है कि कलाकार हों, हम किसी और फील्ड में हैं, हम अपने बच्चों से या हम जहाँ काम कर रहे हैं वहाँ का ऐसा माहौल रखें कि वो एक तरह से हमें लगे कि नहीं, इनके अंदर कुछ ऐसा टैलेंट है। दबना नहीं चाहिए, और दबाने वाला भी हम बताएं कि फ़ीमेल ही होती है, फ़ीमेल को वो, तो इसलिए सभी लोग एक साथ अपना काम करिए और आगे बढ़िए।
आपका ढेर सारा धन्यवाद न्यूज़ स्टेशन से बातचीत के लिए।
Thank you sir.
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि महिला कलाकार किस तरीके से, किस खूबसूरती के साथ उसने बताया कि, कि ज़िंदगी को कैसे जिएं, किस तरीके से आप अपनी भावनाएं एक्सप्रेस करें और कहीं दबने की ज़रूरत नहीं है, किसी से भी दबने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आप सही हैं तो दबने की ज़रूरत वैसे भी नहीं होती। Siddharth, news station, Delhi.